इंजन बड़ा पावरफुल है दिहूं का पक्टा खेज है जहां पे और जहां पे खेजूं के जे तंचल खड़े हुए है पूरे के पूरे घंचल एक ही बार में कंचने बाहर करती है यह दसक्ती और 525 जबल शौक्तर का जे निया कमाल इंजन इंजन महुत पावरफुल है बोनी विलबल बैतरी है एक्दम मिट्टी एक्दम बढ़िया यह सबसे बढ़िया बैसी जुताई के लिए किसान के लिए अपना यहूं काटने के बत्रूंत बुवाई करने के लिए परिवट करने से पहले तयारी के लिए बहुत वडिया तयारी करने गते बैसी जाहरा आञ निते लिए उपने पराऊद पहरा इलने जाता है तो ना ये इंजन लोड मानेगा, ना ये इंजन दुआ देगा, ये मशीन ही इस वरिकेटी नहीं दुनिक ट्यार किया है, इस मशीन का काम है कि इसके शाथ कहा है, और अगर टैच्मेंट सीके भी जोड़ी, तोवी ये किसी प्रकार का लोड़ी है। कि देखो दोस्तों यह लेवलिंग करने वाला सिस्टम कि जली जली आपको इंप्लीमेंट दिखाऊंगा मैं अठेस करा करा के देखो यह लेवलिंग चल लगी है कि कोई सावी किये तो जी अगर हम उसे सही तरिके से समतल करेंगे कि देखो आप लोगों के लिए क्या उपियोगी चीज आई यह देखो पहले लेवल की उसके बाद दोस्तों पहले जिताई की लेवल करके फिर अपना यह बढ़िया है मशीन पे जो भी हम इस पे अटेश्मेंट लगाएं सबसे बड़ी बाद यह है कि मशीन लोड़ना मने इंजन लोड़ना मने दिवाना दे और हरे एक टेश्मेंट पूरा जही तरिके से काम रहे यही मेरा है सराजाबाई का यही मेन मकसद जी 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 इसके आगल में नाली बनगी और यह तो बागवानी बगारा में नाली बनाने के लिए बहुत बढ़िया है और चीज में नाली बनाने के लिए यह सही काम करेगा और मटी लगाने का भी काम करेगा छोटी लाइन दर फसलों मैं देखा रहा हूं बहुत बढ़िया जो ताई भी बड़ी गहरी करके गया हो और सबसे बड़ी बात है ये बिलकुल सीधा तो राजा जी काम तो बढ़िया किया है अपने और मैं आसा करता हूँ कि इंप्लिमेंट जरूर पसंद आएंगे खिसानों को आपके और जिस सिधाब से काम है हम तो देखने के लिए एक्साइट हूँ रीपर को देखेंगे दोस्तों यही इसका अटेश्मेंट रीपर भी इसी में लग जाता है देखते हैं दोस्तों यह द बोड़ा सांदर प्रेदे को कटाई था और यह मतलब कही काम करेगा यह खिलाई मल्टी परपेस्ट काम करेगा सबसे बड़ा बरूना चाहूंगा जो पीछे का निराई बोलते हैं जो सबसे नीचे की यह नराई रहेगी यह जाड़ जिसम बोलते हैं बिल्कुल नीचे से कटके जा रहा हैं जिसरे की बूह सबसे waief जाएगा सबसे बड़ा कमाल है क्योंकि बिल्कुल लेकर दूनिक डंका बिल्कुल नेया ही बना यह चीज तो राजाजी मैंने बताई यह चीज बड़ी बढ़िया लगी के यह कटाई एकदम लेविल में करता है तो वेस्टेज जो किसान का जो माल की है वो कम सकम होगी यही हमारा एक उद्देश है किसानों को जागरू करने का नहीनी चीज है दिखाने का राजा जी कीमत तो बाइतरीन तो प्रशा तो यह का पूरा मदान सफा चाट जी से बोलते हैं वो काम कर रही है एक ही लाइन से दिलकुल सिस्क्रम से इसने तैल अगा रिकी है किसान के लिए सबसे बहतरीन मशीना क्योंके किसान को अच्छा गेहूं लाइन डार गेहूं कटा हुआ होना चाहिए और नीचे का जो नड़ाई है वो बिलकुल जमीन से सटके कटा होना चाहिए यही बहुत इससे वेस्टेज कम से कम होगी राजा जी बहुत बहुत दन्यवाद आपने एक बहुतर जानका नहीं दी राजा जी कीमत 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 आर पांसो पच्चीस दस हैचपी पेटरॉल डवल शौकर के साथ जे पूरा कमबाइंड सेट रीपर के साथ इसकी जो कीमत रहने वाली है वो एक लाग दस हैयार पे रहेगी अगर किसान भाई कोई सेलफ वाला देना चाहता है तो वो एक लाग पंद्रह हैयार पे का रहेगा सेलफ के साथ सेलफ के साथ अगर कोई भी किसान बिना रिपर के जे मशीन लेना चाहता है तो दस हैचपी की मशीन 32 बलेड की रूटरी साथ में दो दो हैजार पे की दो अटेचमेंट के साथ इसकी जो कीमत रहने वाली है वो सिरफ 65,000 पे रहने वाली है और सेलफ के साथ 70, पर ही आर पे रहने बाद